लर्न पंजाबी वेज जगजी सर तेस चैनल वेज आप सब्दा एक बार फेर स्वागत है इस तो पहला वीडियो आप जी देखो मैं आपनों बेंती करदा हां कि नम्याँ वीडियो समय सिर्प राप्त कर ली साड़े चैनल नो सब्सक्राइब करो नाल ही बेल आइकॉन दे ब लर्न पंजाबी वेज जगजी सर चैनल दे सारे वे द्यारतियां विशेशक्र ग्यार्वी द्यारतियां अनू जियां आख रहें आपां आज असी जो सब्सक्राइब से ग्यार्वी जमद उससे चौथे पढ़ावते पहुंच गयां इस तो पहला सी कवता दी किताब वार् यांगे और चौथा पार्ट है और इस दे नम्बरा बरे वसी डिसकस कर चुके हैं और तुसी देखो वही इदे विच्छा दो इची जानगे जिए सड़ असलिबस है सीब्स है लेटस्ट दो जार नी वीदा वच लिखे सब तो लास्ती जे पेश्टे पंजाबी साहित दे रूप कवता ते नाटक निकास ते विकास यानि कवता ते नाटक बारी आएगा गुर्मत बारे सूफी बारे यहां और एक आंगी बारे इस वार नी आएगा असी सिर्फ इस वार दे एक कवता ते एक नाटक ए असी दे निकास ते विकास दी गल करांगे निकास ता मतलब ह आजैसे पजबी कवता वरें करनी चाहरे निकास दे कवुता कि में गोना आजी उस वरे असी इस दा अधार बनार बना रहे सब्स кैण कि समझाउ में चाहरें मिंब्हां टकीन करें, और फैल दी इनिव कास थी तरक्की किस तरहां दीए उध्य जड़ा है नहीं प्रोग्रेस कित्दाहां दीए उनसी कल कर देयां वी कवता सब है कि यह जदो सी देख देयां ता अलग-लग काव शास्त्रियां ने अलग-लग विदवाना ने अलग-लग थिंकर्स ने चंतक ने मतलब मनुखते पामा जजबियां दा सोज में एस्थेटिकल ते संगी तक प्रगटाव है तो मतलब जो सब्सक्राइब इमोशन संदे है जो बहुत ज़्यादा प्रबल हो जन्दे है ते उस विचे बंदा कुछ कहना चांदा है दो तरीके बंदे एक ते दुनियावी बंदे सब्सक्राइब आपने गालनों इस तरह अथांटिक तरीके नल कहन दे है कि ओ कालंतर यानि समय तो परे चली जांदी है और शाश्वत यानि हमेशा लई रह जांदी है हमेशा लिक कायम हो जांदी है जिदो उसनों अपने शब्दन निसार कविता विचे यां वार्तक कविता रहीज था नहीं पर लोगि का रहाँ जा सकता है करूठ अनंद या जा सब्सक्राइबुतम सब्सक्राइब में लिरिकल होना यानि उसनों संगीत विचे म्यूजिक विच गाया जा सके वह कवता था पहला अलग लग विद्वान जड़े अलग लग तरीके नाल केंदे कोई कंदर भी कवता जड़ी दिल दी बोली होंदी जो साड़े मंच पाव वलवले यह जो भी उडारी होंदी है सा पाव नामा तुफान पैदा हुंदा है जिदो शब्दा रही मूच हो कभी दे निकल दा है ते ओ वलवले देश जानी पाव नामा प्रवा देश दी गाल जड़ी है ओ कवता कर दिया और एक गाल जरूर कैन वाली है भी कवता वी दो जड़े है ना ओ तो फेक्टर दो एलि और असी उसनों गुनगुना नदे यां उदा रूप बड़ाच है पुर उसने अंदर जो है न ओ कोई गंबीर कंटेंट नी है उदे कोल फॉर्म ता है रूप ता है पर उसने अंदर कोई वस्तू या उदे अंदर कोई विचारता रहा नही है इस करके देखन सुनन नू गान कोई नहीं ओना बारे लोग की सोच नहीं इस तरह इसा मतलब है पर हुन तो जेड़े गीता विच जिदा सी गुर्दास मांदे गीत लेंदे है फोरेवर ने इस तरह होर भी जेड़े कहीं कभी ने गायक ने उनना जीदों सी गीत लनने है तो उना विच एक ते लिरिक कर चुके हैं पिंगल नमद चंद बद कविता जैड़ी एक निश्चित मात्रा देंसा हिसाब नल चल दी है और कावता रस यहां लेल के आंदी है उस तो अलावा उस दा कॉंटेंट हो देंदर को इनको विचारता रहा होनी बहुत जुरूरी है होने जो कभी पावक हुंता है उदे अंदर वलवले दी लहर आंदी है उदी खास मनो अवस्था बंजन दी है उदे कोई खास जड़ा मेंटल लेवल बंदा है फिर अपने शब्दानों बड़ा संजोग के बड़ा कड़के बड़े तरीके नल जितना गागर दे अंदर सागर पर अना लिगाले ना उन अन्दर वे कवता दा निकास जनम उन दा है ते इस तरह कवता जड़ी है ना अलग लग समय अलग लग है एक अन्दर आलम बन आलम बन के अन्दर भी किसी ची नो देखिया ओदे बारे मंच वलवले आए ते कविता फुट भई किसे कुदर दे चरने नो देखिया पाई वी अगला बरका फुल इस तरह कवे नो कोई चीज प्रबावित कर दिया है पामे चंगी है मारी है कोई सोच वाली बड़ी सुंदरता वाली है और जो मनते असर पेंदी हो दा अंदर प्रोसेस चलता है शबदा दी चोन होंदी है शबद गुंद के फिर कवता बार आंदी है त जालतों परेदी कवता फॉरएवर जड़ा है उग कविता पैदा हुंदी है इस दा मतलब है भी खास मनवस्ता विचे कोई वेग जो अबाल लाके कवता नो जन्म देंदा है और जो गुण है जो अबाल है जो वेग है जो पावां जजबें दी जड़ी बूलीया वलवले देशा है हर एक देव वास्दी गाले जिसनों परमात्मा चुन दा है उसनों फिर कभी बनादा है कभी बनना कोई इजी नहीं है जड़े कभी एमें तुक बंदी करके कभी बन देने ना उनदी कवता हां हो सकता है एक जो दो बारी जड़ा है ना किसे पाठकिया शुरूत चड़ता है पर चेती डूब जने क्योंकि अंदर रूपता है पर वस्तु नियांदर वथ नियांदर कॉंटेंट और कोई विचारता रहा नहीं है और से देखांगे वे कवता लिखन दाए खास्टां चांदा है इसासी गुर्मानी नूपढ़ देया इसासी वारिशा बार काई काच्चगे बुले साय बारे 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 यांदर काच्ख सुल्तान भाई केती है अधा मतलब वह जिड़े सारी लोग ने उन्हाने किसे चछंद प्रबंद नहीं अपनाएं चंद प्रबंद है ठम गैर्द होनंगी यां किस जगाते रुक जाए गा उन्सर्दर उठ पूरा वजन देनाल उसनों लाय जनता है तो विच्वेक लाय एक रासी खास तरह बंदन पैदा हुदा है उसनों छंद बंद कवता कहने है इसा मतलब स्पेशल गिनती ते मिनती जिनों सी पिंगल जिस पार इसी वीडियो बना चुके है इसनों सी कवता कहने है चंद मैं कवता संगीत मैं कवता और आधुनिक जो वेग वाली कवता एक पाई पूरन सिंग प्रोफेसर पूरन सिंग ओ इना सारे बंदना तो आजाद है ओ करता है फ्री वर्स है और कवता वाला अनंद देंदी इस तो अलाव जाए बाकी कभी पंजाबी साइट विच होए नहीं जिनने भी उनदी कोई किते टामी टामी कोई विरली विरली कवता ओर रास देंदी है सिवाए क्योंकि चंद बद प्रबंद उना नूं आंदा नहीं उसे जो पैना नहीं चांदे इसलहीं किसे विशेश सूज दी जरूरत है वो किसे तरीकनल ऐमी कवता लेके दे पाटका समने जबरतस्ती प्रोस देया है उसदा फिर फोर एवर नहीं है वो अनंद नहीं है वो सिर्फ किताबां विच बंद हो के रहे जंदी है कि लोग का द जाल कर चुक है पहले भी सबता पहले गला वलवले नाल पर पूर ओनी चाहिए दिये दूसरी आइस रास गुद्धी ओनी चीए इस वीच रास परया होना चाहिए तो अगली गला संगीत वेच गाई जा सकती हुवे इस नोसी कवता कह सकते हैं असी कवता परक्दी गलकार अनन्द मिलना चाहिए और एस्थेटिकल सुंद्रता वेली होनी चाहिए संगीत यानि उसनों गाह के कहा जा सकता है उसनों असी राग्गांच बियान कर सकते हैं फिर फिर असी कर देयां बही कवता विच असी देखे वी जजबा होना जरूरी है अन्भव कवीधा अन्भव नहीं करके कवता जड़ी है न वह इत्यासर निकर दी पर जदो होली होली ओ कवी जड़ा मन जवान होना होना ज़ादा है फिर ओ जजबा अन्भव कवी बना दे पर जजबा कवी हमेशा फॉराइवर किसे कवी नू प्रसिद्ध यां परवान नीच ड़ा सकते कोई उसारू फिलास्फी यां जीवन दा को विचार तरह जरूर नीची इस ना सब्सक्राइब गुर्णान दीजूरे सारे गुरू कवियां कोल और कोई जीवन दी जजवात है यां अन्भव बहुत ज़्यादे विशाल है पर गुरू कवियां कोल एक विचार तारह है उन तो जड़ी विचारता रहा है किस तरह किसे बंदे नू देवता बनाने समर्थ है वो पुरा प्रोसेस है गुरुबानी विच इस करके जड़ी गुरुबानी है 500 साल पहले लिखनी शुरू गुरुनानदेव जी ने लिखी ते उस तो बाद होन तक असी उसनों अपने जीवन लोगी ओ प्रताय साखी महापुर्ख बोल दे सांची सगल जाने जो कोई गुरु साहिब ने किसे बंदे नू क्या कोई शब दुस्दे ली प्रती ओदे प्रताय उचा रहा परन्तों जो शबसी और एक समयली हरेक काली उससे तरह अजवी मन्यन यूग है इसनों कहने भी का लाती यही काल दे सीमा तो परे हो जावे असी काल की जजबा होना चाहिए और विचार तरह कोई फिलास्फी ओनी चाहिए जेड़े की जीवन दे सारे पक्खानू लेके चले और किसे मनुखनू के मैसे दे वी ओधा जीवन सुदारे कहीं कवता मा आज कल दे समय दियां करन पर किसे जीवन नहीं सुदारी किसे जीवन कोई कोई क्रांती नहीं लेके आ रही है इस करके कवता जेड़ी है ना वह सरफ एक पल ते अपना चलकार दे कि गयाव जंदी है बिल्कुल वैनिश हो जंदी है इस करके जीवन दे सारे पक्खान दा विकास करना कभी और कवता कवता मुल्क लच्छन है जे है तो सची कवता नहीं ते और फिर फिर उसरफ अखर ना देख सुमेल जाए जड़ा की खतम हो जाएगा अगलें की कवता जजबे ते अन्भाव दे अधार है उस सारे फिलासिव वाली भी है परो संसार वी चेतना या जागरती पैदा कर रही है जे और कर रही है ता हो सची कवता है जे होश्जिट समाज बदलाव लेंदा की जड़ागन नहीं कोई जबाया कोई एनर्जी नेएं कोई चिंणे के नहीं है curry को प्रवान कवाता नहीं कई जा सकती आड़े समापाके और गाइब हो सकती नहीं और पुराइगा उसे इंट करने कि पपंजाबी कवता वारे गाल करने के बाठ वीकास किस्ता था कित्त्र किपुहाँ किसτοफ पहले EP ihr इतिहा से बहुत प्रण है जो गीया दिक वता तो लएके उस्तवत गुर्मत कव अपनी बानी रची बानी दा विचारतर छो फिलासफी अगले जो पश्र postal पूरी ऐधाय पूरा सरूप है उаль इक Eastern Chili उनक शया हो उस तो बाद जड़ी दसम गरांद से दी बाणी दसम गुरु साब अलग तो मनी जान दी है सब दा मैसेज और सेमी आ जो पुरातन कविता है ओ अधियात्म कविता ओं या अधियात्म कविता है । ऐसी कहता जो रभ नों मुख हरके लिखिए선 अधर्ष्यक वता हो जो समाज विछ नवेशे लाके चल दी है नवे रूग्स अट नवहेश्परेट नो लाके चल दिए समाज ही तृसमाज हो सब कुछ अच्छाज पॉस्तिय पॉस्तिय बनाना चांद말 उसनों अधर्षवादी कवता कहने है ते जड़ी पुरातन कवता है जड़ा गुर्मत जड़ी अध्यात्मक है और जड़ी सूफी दी कवता है उसनों अधर्षवादी कवता कह सकते है उस तवाद आधुनिक कवता आजन दी है आजदी जड़ी कवता है ओ यथारत ओ रियालि शुरू कर दे अधर्श वाधी कवता लिखनी शुरू कर दे तो शायद अन्हा प्रवान नहों परंदू एही गाल पिछले समय तुक देज़े पुरातन गुर्मतियां अधर्श वाधियां ध्यात्म कवता है उससे कोई बंदा रियालिटी या प्रगतिवार लिखना शुरू लाना चाहिन दे एक खास समय दे बारे लिखी गी है पर जो गुर्बानी एक समय नों अधार बनाके तो लिखी गी है पर आनवले हजारां साल तक प्रभाव है उस सेम रहन दे इस करके जो गुर्बानी अधर्श वाधी कवता है और अध्यात में कि रभी ज्यान जिड़ा स अधर प्रभी ज्यान है जिड़ा कि ऐस त्रह दे गयान जो उस में सरोतवाल पॉंचंच मदद कर सकता है किसे मनुखनों देवता बना सकता है ऐसा जो गुर्बानी दा ऐसा गुण है और जो गुर्बानी है और चेतना पैदा कर दी इनसान देच और साचदी गाल कर दी है और मनुखनों एक डेस्टिनेशन दे पोचानली संगर्श कर दी है मनुखनों अपने विकाराना लडन लई समर्थ बनांती है उसनों किसे टेंदी कला तो चुके चड़दी कलावल लेके जा सकती है ऐसी गुर्बानी दे गुणा बारे गाल किती है जो तो सूफी बात बार जो निकल के जागरती फैलान वाली जेड़ी गाल है ना यानि पुराने बंधन तोड़न वाली जेड़ी गाल गुर्बानी वी चान्दी है असी जिदो सूफी बात दे गाल है वो नहीं आ दी अगांवदू जिद्धे वी सोच आ दी है उन वे शरादे चौक्ते विच ले जाके फिर उसनों रद करके उसनों इग्नोर या उसनों डाउन कर देता है जिदो से दस्यम गरंत दी बानी देख देयां वी साड़ी पंजाबी कवता दे के विशेश दौर है जो बानी गुरु गोबिन से ने लिखी ओ जिदी बानी इस तरह दे लिखी कि यह अधियात्म यह अधर्शकते है यह ते ना सब तो बड़ी जिदी उसे चाया भी ओ एक रांती कारी कवता है ओ जुग पल्टाओ कविता है क्योंकि इस कवता दे आस रही गुरु गोबिन सिंग जिने अपने लगबग ब्याली साल दे चोटे जीवन काल वीचे ऐसा बदलाव लेंदा ज आजे भी ओ जड़े सिधानत है गुरु गोबिन सिंगी दवरा ओ सिक्षवां दवरा अग्गे चलाये जा रहे है और सफलता ला जला जा जे इस रावर वी फिलोसफी वाली है विचारता रह वाली है और जीवन दे हर पाखनू लेके चल दिए इस करके जो गोबिन सिंगी यहां गुरु गोबिन सिंच जी बानी है, वो सारी जुग पल्टावु बानी है, उसना समाज जी बदलाव लेंदा जा सकता है, ऐसी साथ पंजाबी कवता बारे एक छोटा जया जान पचान दा एक लेक्चर या एक वीडियो, और असी पंजाबी कवता दे निकास दे विकास पंजाबी कवता जो आद है, जो अरम बैना, वो कितने हजारा साल पहले जो नास जोगिया ने, क्योंकि जड़े पंजाज विचर दे सी, पंजाबी मुहांदरा, पंजाबी शब्दावली, पंजाबी बिम्बावली नी, जो भी चित्रा दे समू लेंदे सी, जो भी बाद गुर्मत काव जो गुरु नानिक देव जी है, गुरु नानिक साथ बाद जड़े पंजे होर गुरुआ ने गुर्बाणी रही, अपने विचार तारा, एक मैसेज नो प्रचारित कीता, और मनुख नो देवता बनांता, जिद्दा सी गल कर चुकिया, ओ जिसने समाज विचे बदलाव लेंदा और उस दा प्रबाव आज देश समय विच भी साड़े सारे देश जिंदी की विचे रो जाना है, असे सूफी बाद निगाल कर देयां, जिस विचे इसलाम और शरात प्रबावितों के जिनने भी कभी है, पामिबाबा फरीजी ने, म अधियातम वादा प्रसार कीते हैं। इना सब आपने अपने अपने लच्छन ने जिना करके इना सारे कवता नों पञडबी दियां आध बिर्तियां, यानी आध लच्छन क्या जासकता है, ये पंजाबी कवता दा मुट ने ऐस सारी जिडियां, असी तेन विर्तियां लाल उना दिया रिचनावाने इस तो लावा जो दसम गरंथ दीबाणी है उसनों भी ऐसे गुर्मत का विच एड़ कर देयां इस तो लावा फुरसी काल कर देयां विजो आधनी कवता दा जो मुड़ बज्जा है ना वो निकास यानी शुरुआत कितों हुई है तैसे देख है एक पूरा समा सी जिससे सारा जिन्व जिससाइत रचा जारें की ऑपने बज देख दाम ज़िदुं हिंदुस्तान और साइटे प्रभाभ करण शिरू है पच्छमि कवता यह अंगरेजी कवता दा प्रभाभ पर चुरू है थे पंजाबी जो पड़े लिखे कवी सी जद पाई वीर सिंग जी ने प्रफेसर पूरन सिंग जी ने प्रफेसर तनी आजड तनीराम चात्रिक ने यह ओर जो कवी सी जिना ने अंगलेज जी यह पच्मी जो रंगत वाली कवता पड़ी सी उस दी जो संखेब ओना छोटा ओना और जो उस दे लच्छन दिखताम तीबरता वाले लच्छन सी उसनों महसूस कीता ते उना दी जो अपनी प्रमप्रागत प्रमप्रावदी ट्रेडिशनल जो कवता सी जेड़ी की सिर्फ अध्यात्मक रंगन वाली सी तार्मक रंगन वाली सी उस दायरे विच्छो निकल के नवी तरांदी कवता रचनी शुरू कीती अध्याबी कवता दे निकास दी गाल कर देया तास अनुपता लगदा अध्यानिक कवता दे निकास होया पाईवीर सिंधी रिचना तो शुरूंदा है जिना ने पच्छमी प्रभाव करके सब पहले छोटी कवता लिखनी शुरू कीती ते जिस कवता विच जेड़े सिना उना ने छोटी-छोटी टॉपिक्स ले और तक्रीबं उना दे दो मुख मुद्दे मिल दे उनना दी कविता वीच पाई वीर सिंग दी लेखते आध्यात्मिकता और दूसरा कुदरत आध्यात्मिकत उनने रचनावाने जिस वेच वार्तक वी ने और जिस वेच काव रूप इने सब तो पहले जो काब रूप राना सूरत सिंग लिख्या इस तो पहले लोकंद यह राय सी पाइवीश सिंग दे जो जिन्हें भी निकट वर्स हो इस वह जो ब्रज पाशा यां संस्क्रित यां फार्सी तो अलावा कवता लिखी नहीं जा सकती है क्योंकि पाइवीश सिं जो तो देख भी बर्यच पाशा भी लिखो क्योंकि साहित आच्छा काल तो लवांगा ते और की गिता है जिस नाना ने जिस कभी को पर जाब रिच पाशे दे सिह कभी सी ते उना ने राना सूरत सिंग जोडोड़ा महा काव है जो बहुत वडी कवता है बहुत वदिया कव सब्सक्राइब करें जो आम लोग का दी रहे सी ना कि आधनिक पंजाबी कवता जड़ी है ना वो पच्छी प्रभाव इठा लिखी नी जा सकती वो लोग का दी रहे जो तोड़ी पाईवीर सिंह ने तोड़ी कवता बारे सब्सक्राइब काव संग्राइब महा काव जिसे एक बहुत मोटी पुस्तक और एको कहाणी तुर्दी है राणा सूरस सिंग्दी ते उस दे अधारते कवता विच है महा काव कहा जन्द है इसनों तो लावा ओन दे कुछ काव संग्रेने मट खुला रहे लेरां देहार बिजल पाईवी सिंग्ग ने रूप अते विशे पको रूप दमता से देखा सी एक ते फॉर्म होंदा है एक बाहरला रूप है छंदा बदी हो गया उदिया लाइना किन्याने मातरा ठहराब किन्याने वो बाहरला रूप है अंदर दे की मेसजे की विचारता रहे जेड़ी की लो आत्मा दे एक सुपनाई मेल दा उनने छोट प्रभाव पेश कीता इस तो अलाव जिन्हें भी है काव संग्रह ने छोटी छोटी कवता मादे इस संग्रह ने और जिस से पता लगदा है बिपंजाबी कवता जो एक्दम संग्षेप रूप सी उपाई वीर सिंग्जी ने श संदरता है किसे जंगल दी संदरता है किसे होर वादी दी संदरता है ते उस तो अधारित होगी उस तो प्रभावित होगे पाई वीर सी ने का कुदरती संदरता बारे अपनी बहुत सारी रचना कीती है परंदू इगल होर देखन वाली है उनने कुदरती संदरता जो ब्या लोग ने अपने प्रभाव करके शिखानों मुसल्माना नो हिंदू लोकानों अपने इसाई तरह जबरदस्ती या किसे सामदाम दंडभेद किसे वित्रीके ना वर्गला के तरह परिवर्तन का रहे सी तरह वाईवीर से उस चैले नो स्विकार किता और शिखा विच सिखी नो दुबारा वापस लानली बहुत सारी रचना वार्तक दे रूबिच प्रोज दे रूबिच और कवता दे रूबिच कीती इस तो बाद असी देख देयां दूसरा जो पड़ाव अंदा है निकास ते पाईवीर सिंग बारे हो गया जो विकास निकाल कर देयां ते दूसरा ज दिरूब curb daddy मिल ले इस तुलाव जो पंचाबी बारे जो भी ग्यान सी पंचाबी इमां बोली वारे जो गहल सी ओ सारे जो नवे वश्य छ pracy और लोगए थे systembellay लैवल दे पंजाबी जमीन दे लैवल दे जो भीश शी ओ तनीराम चात्रिक ने पेश कीते अधे अध्याद्मिक्ता नू छाड़ दिता और पंजाब दी छूँ उना नू दिती और क्योंकि ये खेतां बारे सी क्योंकि कुद्रती सुंदरता बारे सी या होर चीजां बारे सी ते ए रियालिटी वाले सी लोकां दे जीवन दे सी इस करके तनीराम चात्रिक जीदी कवता नू असी यथारत वादी कह सकते हैं हाँ शुरू भी चुड़ा ने कुछ किस्से लिखे नल दम्यंती दा किस्सा लिखे राजा परत्री हरी दा किस्सा लिखे पर ओ किस्सें तो फिर अपना अब छुड़ो आके फिर ओ छोटी रागे नाविक अवता लिखी इना नमिया कवता मने ता निराम चाँतिघ जीदिया नामिया कवता मने बोगसारे संगराएं फिर चप जिणाद वारी जिणाबिच केसर क्यारी नमाится Puli घण था US नहीं नाजूटा दली संगरा सेन सरिक्गरा ने छोटी कवता-दे पर इस सब्सक्राइब निकास जनम बारे गाल करांगे कविता दे जनम बारे और टॉपिक्स केड़े केड़े सी की प्रभाव पयाउना थे लोग का दी पंजाबी का उतावरी की नेगटिव राय से उसनों तोड़ली राना सूरसंग लिख्या एवनों दे कहानी संग रहने इस तोला पंजाब तर दी पंजाबी त दी पंजाबिय थी पंजाबी लोगका दी जो आम विश्य सी उसनमदी कव तया हम ने कुछ नहीं कवता हैं प परफेसर पूरान सिंघ पंजाबी आधनी कवता दा तीजाव पड़ान रहना दा के अपने केस कटा के और बोध्धी सन्यासी बाणगे सी प्रंतु जो तो पाई वीर सिंग नुँ आके मिले ता पाई वीर सिंग ते सक्षियत उनदी छो नाल जो उना देविच अध्यातिवकता परियो इसी पूरन सिंग जी जी जेड़ेकी बोध्धी बाणगे सी उननों दुबारा सिख्षी सु लोगीं दी गल किती है और जो कोई नो कोई छंदा बद्दी दे नियम लागू हुन दे चंदा बद्दी तो परे नहीं है इस तो अलावा उसे ज़े मात्रा ने तोल तुकान ने रैमिंग वर्ट्स ने सारे ते प्रंतु जी तो सी पर प्रोफेसर पूरण सिंग दी गल कर दे उस तरह उनदी कवता चोटे चोटे वाका नो लाएके चोटे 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 ये सोज अस्थेटिकल गल्ला नो लाएके बढ़ियां सिंपल जी गल्ला करके और है उसे कोई चंद नहीं है प्रंतु कवता जिन्नाई आनंद दिन दी इस कारकेस नो जड़ी ना खुली कवता फ्री वर्स के आजंदा है बेरोग बहावाली है पुस्दी बोली शैली चांदा बदी हर तरह दी मर्यादा दे बंदन दो बुकत है प्रोफेसर पूरण सिंग दी कवता उना दे तिन संग्राय चपे ने खुले कुंड खुले मेदान और खुले असमानी रंग इना विचु अधुनिक पंजाबी कवता दे असी निकास दी गाल चुक कर चुक है पाई वीर सिंग ता निराम चात्रिक प्रोफेसर पूरण सिंग जो अधुनिक पंजाबी कवता दे आद यानि मुड कही जा सकते ने उसत बाद अज़ी हुन गल करनी है नवियां प्रमिर्टियां दी जड़ी है ना कुदरत्दी सुंदरता पर गल चल जी ओना पंजाबी कवता है क्योंकि अगलेरे समयावल तर्क चल पी अगलेरे पढ़ावल चल पी है इस करके इना कवियां तो बाजडे नमे कवी आये उना दे जो विशे सी उना जो विशे वस्तुवी थीम सी या जो भी पेशकरी जो उनने बिंब ले जो उनने द्रिश ले जो उनने टॉपिक ले और पुराने कवियां तो थोड़ा जया हटके ले पहले सारा अध्यात्मक दे अधर्श्वाद है पर जिडिये नविया प्रवर्तियां जनम लिए जना विचे डॉक्टर दिवान सिंह काले पाण ले हिना ने सारे ने कुदरती सुंदरता दिकल ले ते इना बहुत सरी है का उतामा लिखियां ए जो सारा दौर है उस समय ददौर है जिदू पार जो सी ऑ अंग्रे जयातों अपना राज वापस लेने नी शुत नतरदी जैसे इना काउतामा विच इस बहुत सरा असर देक् यह तो इस करके इना नव जिरेना पुर्पार्ती अजाद्धी दे बारे लिखने वले कभी भी के जाख क्रट्ट दिवान सिंग काले पाणि जिना नुख काले पाणिस सजा हुई तो करके काले पानी जड़ा अगने टेन नाल अन्द है डाक्टर मोण सिक इनना सारे ने पंजाबी दे उस माहूल नू पंजाब दे उस माहूल नो लिया जदो सारा पंजाब विशेश करके पंजाब विचे कुर्बानी दे बहुत सरी लहरां चाल रहीं थी फिर अगली गाल करद देदीन हो गया अमीर लोका नूं यहां जो राजशाही राज तंतर सी उसारा वैनिश करता और खतम करता फुर इस गाल दा प्रभाव जो सी समाज वादा साम्मे वादा सोशिलिसम दा जो प्रभाव सी होली होली साहित ते प्यां रशिया दे के रेविचों पच्मी कवता दे संसार वीचों बराबरी दी काल चली संसार वीचों बड़ा छोटा नहीं रएगा सारे पास सरे बराबरी आ जाएवेगी इस विचारता रहनों समाज वादी याँ प्रगतिवादी विचारता रखें देने थे अगला दो चले हैँ आत्मक दे अदर्शिक दोर तो बाद नम है भेड़ियां चली हैं पंजाब काता ना ना चैना व्पार स्भूध दिवात हों पूरे संसार विच समाज़ वाद प्रग्तिवाद जाने भराबरी ती खी व्स्क्राइब कर रिए उस मे पंजाबी के वत ने उस उस वाद बड़ी जलदी आं ध üz Exp forty और प्रह्तिवात गाव्त उसमें पंजबी नहीं जल्दी ग्रहन किता बड़ी जल्दी डाइजेस्ट गेत अब लचछन करके प्रभाव करके प्रफेसर मोहन सिंग, अम्रिता प्रीतम, प्रीतम सिंग सफीर और बावा बलवन सिंग कभी जो प्रगतिवादी लहर दे कभी है जिना ने अपनी पुराणी प्रंपरा अध्यातम ते अधर्श तो अलग होके कुदरती सुंदरता तो अलग होके नवी तरह दे टॉपिक लेके, नवी तरह दी छंदा बदी लेके फिर अपनी रचना कीती जो असी प्रोफेसर मोन सिंग दी गाल करते हैं, आप प्रगतिवादी गवतारी गाल करते हैं प्रगतिवाद दा मतलब है जो समाज जो बराबरी दी गाल हों दी है और माडे दे हकाली, ग्रीब मजदूर दे हकाली गाल हों दी है नारी दी समानता दी गाल हों दी असी उसनो प्रगतिवाद करते हैं जो जो विचारता रहा हो पुरातन पिछडी विचारता रहा तो छुटके अगलियां ली हांते अजादी यां समानता वाल चले असी उसनों प्रगतिवादी कवता के निया जिदो उसी प्रफेसर पूरण सिंदी गाल कर देया तो सानू पता लगदा है असी गाल कीती है प्रगतिवादी बराबरी दी गाल कीती है अगांवदू दी गाल कीती है ना रोमांस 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 प्रेम और रिस्क लेंदी रो ताकत रख देने इस करके जो रुमांस है रुमांटिजम जिस विच नायक नायक दे प्रेम दीविगाल है और ऐसे बदलाव दी सोच दीविगाल है जड़ा समाज ले आ सकता है और जड़े विश्य सी और रुपक बत्ख़ों बहुत बदल गए प्रफेसर पूरन सिंदिक होके नवी रूपक लेगे और नवी शब्दावली प्रोफेसर पूरन सिंदिक अब जजबा बहुत तिक है और चंद प्रबंदी बहुत बहुत सकती नाल पालना की तेगी है जिस करके एक विचार तारा दूसरा कवता दा रूप एक छंदा बद्दी इक उजन्द विचार चानल जो ट्रांसलेशन है और कच सच इस तरह दे एस तो अलावा हो और विचुन अधे काव संग्राइए कवता दे संग्रा आए असी जदो अम्रता पृतम दी गल कर दें आं तो सबता लगता है जिते प्रगतिवादी गाल लाज हो रही है एते जो अम्रता पृतम है ना बाद पाकस्तान और पारत अलग लग हो गई और हिंदुस्तान दिलांते बहुत वड़ा काव बहुत वड़ा चखम छट गए उस विच जो ब्रबादी होई मनुखता दी ब्रबादी होई उसनों अम्रता प्रीतम अपनी कवता दा अधार बना दिये विस्त अलाव मनुखता कर दिये क्योंकि नारी इस करके उस समय दे समाज विच जो नारी दा स्थान जो नारी दी पीड़ा जो नारी दी वेदना यां दर्द है जो उस दा पिछड़ा पन्न है उसनों अपनी कवता विच आधार बना दिये इस बार ऐसी पहले वी गालचा कर चुके आभी इसने आधे नारी आधे पंजाब बनाते जो कतले आम वह यहां बहुत जादा वनों वेदना दा जो उनानों बहुत जड़ा ट्रेजिडी सामना करना प्या उसनों अपनी कवता अम्रता प्रितम जी लेंदे ने उस बाद इना नो साहित अकैडमी दे पूरुसकार मिले पदम श्र आधे नो पूरुसकार यानि नाम या सनमान भी प्रापत ने जो भावब बलवनती गाल कर दे आधा था नो पतलगदा प्रक्तिवादी रोमांस वादी मनुखता वादी नारी वादी इस विश्य दो बाद जड़ा एप्रगतिवादी ने प्रक्तिवादी जो प्रफेसर मो बहुत तेजी ना बदलाव वाना चाहिदा है और समाय ते बदलाव जिड़ा है वो अग्गे आनवले पविखनों भी बदल के रखते वेगा इस तरह ते जो विचार ने बावा बलवन दी कवता जो मिलते ने अमन है जंग है प्रकर्ती है ऐसारे विश्यां थे बावा बलव अभी इना विच अधर्शिवाद अधिहात्मक बाद फिर उस तबार समाज वाद प्रगतिवाद रोमांस वाद अदै मनुखता वाद नारी वाद अदै फिर प्रकतिवाद दी गल्ले ऐसे बहुत दी कंशी जाते बहुत दी कंशी ता मतलब होन जो कविता दा पाठक है वो कवी ने जो बुधि दे सतर्वते बहुत उच् revived and पज्ली उच्च ऊट चुक्या इस चरके जो प犄त्स ते कंश्परद्ञ प्रankaत je होनस ये देखिया जो आधिनिक पंजाबी कवता से इसदे निकास दिगाल पाई वीर सिंग नाल शिरू होई विकास फिर ता निराम चातिक पुर्फेसर पूरान सिंग उन्हों दे विश्य बारे चलिया नवियां प्रविरती आये फिर इसी देख्या पहले से पुरातन दी गाल किती फिर अधारत वाद आ गया उसा प्रक्ति वाद रूपता रण हो गया फि फिर इस दा कवता ते मुहांदरा सी बड़ा उन्यत और नवीन मुहांद्रा बड़े नमे किसमना मुहांदर हो गया फिर संसार जे उत्तम कवता है पंजाबी दी आधुने कवता संसारो किसी ही कवता मैच करके उस मोंट ब लान दी ये इस वार cooperative आप दिविचार हों आईकॉन दे बटन नों दबाओ जे करे वीडियो आपनों पसंद आए ता लाइक करो तेस वीडियो नों होरा नाल बात बात शेर करो